जय हिंद मित्रों, इस वीडियो में हम बिजनेस स्टैंडर्ड में छपे लेख विश्व बैंक में सुधार आवश्यक, इसका चर्चा करेंगे। साथ ही यूपीएससी के प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन जो मेंस में है उसमें जो वैश्विक अर्थव्यवस्था है या विश्व के संस्थान हैं उसका भारत की अर्थव्यवस्था पर क्या इम्पैक्ट, उस भारत से क्या संबंध है, इससे संबंधित जो भी प्रश्न आए होंगे उसका अध्ययन करेंगे। साथ ही जो टेक्स्ट बुक है उसमें से हम विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इन दो संस्थानों को मुख्यतः अध्ययन करेंगे। एक साल ये भी प्रश्न पूछा गया था शायद प्रीलिम्स में, A I I B, Asian investment infrastructure investment bank, इसमें क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन पूछा गया था जो ब्रिक्स संगठन है उसने 2014 में शायद एक संगठन बनाया था, एक बैंक बनाया था, न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी। इन दोनों से तुलना करते हुए प्रश्न पूछा गया था, तो हो सका तो उस पर भी अध्ययन करेंगे। <clears throat> तो पहले देखते हैं कि विश्व बैंक में सुधार आवश्यक है इस टॉपिक के बारे में, और ये महत्वपूर्ण है क्योंकि इसको जिन्होंने जिन्होंने लिखा है वो विश्व बैंक और आईएमएफ दोनों में 10-10 सालों तक, एक-एक दशक तक कार्य कर चुके हैं पूनम गुप्ता जी। तो इसलिए लेख महत्वपूर्ण है और हो सकता है तो मेंस के एग्ज़ाम में ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि विश्व बैंक में सुधार की आवश्यकता क्यों है या विश्व बैंक में क्या कमियां हैं इत्यादि। तो भारत इस वक्त जी ट्वेंटी देशों की अध्यक्षता कर रहा है। एक साल ये भी क्वेश्चन पूछा गया था कि जी ट्वेंटी में कौन-कौन से मेंबर हैं, तो जी ट्वेंटी में बीस मेंबर हैं, जिसमें से उन्नीस तो देश हैं और एक यूरोपियन यूनियन नाम का संगठन है। और इस जो इस साल का हो रहा है जी ट्वेंटी का सम्मेलन, जिसकी अध्यक्षता भारत करेगा, उसमें भारत का ये भी प्रयास है कि जो अफ्रीकी संघ है, अफ्रीकी यूनियन है, उसको भी जी जी ट्वेंटी का एक मेंबर बनाया जाए, यानी कि जी ट्वेंटी वन बना दिया जाए। जैसे यूरोपियन यूनियन संगठन है, वैसे ही अफ्रीकी यूनियन एक संगठन के रूप में इसका सदस्य बन जाए। तो भारत इस वक्त जी ट्वेंटी देशों की अध्यक्षता कर रहा है और इसके तहत अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान के रूप में पहचाने जाने वाले बहुपक्षीय विकास बैंकों एमडीबी, बहुपक्षीय विकास बैंकों में सुधार वास्तव में वैश्विक स्तर के सुधार एजेंडे का एक महत्वपूर्ण पहलू है। सबसे बड़े बहुपक्षीय विकास बैंकों के रूप में विश्व बैंक समूह।
है ना, डब्ल्यू बी जी ऐसे सुधारों के लिए सबसे प्रमुख समूह माना जाता, माना जा रहा है। स्वयं में सुधार लाने में अग्रणी भूमिका निभाकर यह अन्य एमडीबी के लिए एक उदाहरण स्थापित कर सकता है। एमडीबी मीन्स क्या? बहुपक्षीय विकास बैंक। डब्ल्यू बी जी यानी कि world bank ग्रुप, इसको हम शॉर्ट में डब्ल्यू बी कह लें, world bank. तो डब्ल्यू बी जी वित्त प्रदाता, ठीक, सूचनाओं का संग्रहकर्ता और एक विश्वसनीय सलाहकार जैसे तीन मुख्य अहम भूमिकाएँ निभाता है। तो विश्व बैंक का तीन मुख्य कार्य हैं, एक वित्त प्रदाता, दूसरा सूचनाओं का संग्रहकर्ता, तीसरा विश्वसनीय सलाहकार जैसे तीन मुख्य अहम भूमिकाएँ निभाता है। वित्त प्रदाता के रूप में इसे अपने कम आय वाले सदस्य देशों L I C low income countries और मध्यम आय वाले देशों एम आई सी यानी कि मीडियम इनकम कंट्रीज़ को ऋण देने की मात्रा के जोखिम को कम करने के साथ-साथ इसका दायरा बढ़ाने की आवश्यकता है। तो इसमें क्या करा है कि वित्त प्रदाता के रूप में इसे अपने कम आय वाले सदस्य देशों और मध्यम आय वाले देशों को ऋण देने की मात्रा के जोखिम को कम करने के साथ-साथ इसका दायरा बढ़ाने की आवश्यकता है। तो आवश्यकता किस बात की? दो बात की। एक तो ये जो लो इनकम कंट्री है और मीडियम इनकम कंट्री है, उनको ऋण देने की मात्रा के जोखिम को कम करें, ऋण देने की मात्रा का जो जोखिम होता है उसको कम करें और इसके साथ-साथ इसका दायरा भी बढ़ाया जाए। कम आमदनी वाले सदस्य देशों की बाजार तक पहुँच कम है, ठीक है, कम आमदनी वाले सदस्य देशों की बाजार तक पहुँच कम है। इनकी अर्थव्यवस्था का आकार छोटा और इसमें काफ़ी अस्थिरता भी है। तो कम आमदनी वाले सदस्य देशों की बाजार तक पहुँच कम है, इनकी अर्थव्यवस्था का आकार छोटा और इसमें काफ़ी अस्थिरता भी है। इन्हें प्राकृतिक आपदाओं, वैश्विक जोखिम से बचने के उपायों, वैश्विक मार्ग में अस्थिरता, अनिश्चित व्यापार के माहौल, व्यापार की शर्तों और विनिमय दर में उतार चढ़ाव से पैदा हुई कई चुनौतियों का सामना करना होता है। ये सभी कारक उनकी कर्ज लेने की क्षमता में बाधा बनकर खड़े होते हैं। विश्व बैंक समूह को अधिक लचीलापन बरतने और कम आमदनी वाले देशों की क्षमता बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। फिर से, कम आमदनी वाले सदस्य देशों की बाजार तक पहुँच कम है, इनकी अर्थव्यवस्था का आकार छोटा और इसमें काफ़ी अस्थिरता भी है।
इन्हें प्राकृतिक आपदाओं, वैश्विक जोखिम से बचने के उपायों, वैश्विक मांग में अस्थिरता ना, बाजार तक पहुंच कम पहला, अर्थव्यवस्था का आकार छोटा, उसमें काफ़ी अस्थिरता, प्राकृतिक आपदाओं का जोखिम है, वैश्विक जो प्राकृतिक आपदाओं का संकट है, वैश्विक जोखिम से बचने के उपायों, वैश्विक मांग में अस्थिरता, अनिश्चित व्यापार के माहौल, व्यापार की शर्तों और विनिमय दर में उतार चढ़ाव से पैदा हुई कई चुनौतियों का सामना करना होता है। ये सभी कारक उनकी कर्ज लेने की क्षमता में बाधा बनकर खड़े होते हैं। विश्व बैंक समूह को अधिक लचीलापन बरतने और कम आमदनी वाले देशों की क्षमता बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। कम आय वाले देशों के बाहरी ऋण में आधी हिस्सेदारी एमडीबी की है, यानी कि जो मल्टी डेवलपमेंट बैंक हैं, बहुपक्षीय विकास बैंक, बहुपक्षीय विकास बैंक जैसे कि world bank ग्रुप हो गया, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड हो गया आईएमएफ, ये सारे बहुपक्षीय विकास बैंक में जैसे एआईआईबी भी हो सकता है, Asian infrastructure investment bank, new development bank, ये भी हो सकता है। ये सारे हैं बहुपक्षीय विकास बैंक एमडीबी। तो कम आय वाले देशों के बाहरी ऋण में आधी हिस्सेदारी एमडीबी की है, लेकिन इसके बावजूद इन्हें ऋण संकट से जूझना पड़ता है। यह एमडीबी द्वारा कराए गए ऋण का बोझ उठाने में सक्षम होने से जुड़े यह एमडीबी द्वारा कराए गए ऋण का बोझ उठाने में सक्षम होने से जुड़े आकलन के अध्ययन की सटीकता के बारे में सवाल उठाते हैं उठाता है। विश्व बैंक समूह सहित जितने भी एमडीबी हैं, वे नए ऋण कारोबार को हासिल करने के लिए पुरस्कृत करने को तैयार होते हैं। ताज़ा ऋण की स्वीकृति तभी मिल सकती है जब यह माना जाए कि देश निरंतर ऋण लेने की क्षमता रखता है। इससे अनुकूल ऋण की निरंतरता के आकलन को प्रोत्साहन मिलने की उम्मीद है। इसके लिए विश्व बैंक समूह को विनिमय दर, मूल्यह्रास, जलवायु जोखिम और व्यापार से जुड़ी प्रतिस्पर्धा की स्थितियों पर विचार करते हुए कम आमदनी वाले देशों के अधिक विश्वसनीय ऋण स्थिरता आकलन करना चाहिए। कम आमदनी वाले देशों के ऋण की समग्र समीक्षा, ऋण पारदर्शिता में वृद्धि, और उनके मुद्रा जोखिम को कम करना आवश्यक है। ऐसे देशों के द्विपक्षीय फंडिंग के निजी या संदिग्ध स्रोतों तक पहुँच कम की जानी चाहिए और रियायती दरों पर बहुपक्षीय फंडिंग का हिस्सा बढ़ाया जाना चाहिए। इसके अलावा चुनौतियों से उबरने और क्षमता बढ़ाने के साथ ही कम आमदनी वाले देशों को स्थिरता और संपन्नता की दिशा की ओर जाने के लिए प्रेरित किया जा सकता है। इन देशों के विपरीत मध्यम स्तर की आमदनी वाले देशों की बाजार तक पहुँच होती है और वे निजी पूंजी प्रवाह को आकर्षित करने में भी सक्षम हैं, लेकिन पूंजी आवक की गति में स्थिरता नहीं होती है। वैश्विक धारणा में किसी भी तरह के बदलाव से निजी पूंजी प्रवाह पर तात्कालिक रूप से विपरीत प्रभाव पड़ता है। विश्व बैंक समूह निजी पूंजी प्रवाह के जोखिम को कम कर मध्यम स्तर की आमदनी वाले देशों की फंडिंग के दायरे को बढ़ा सकता है। इसे गारंटी, अस्थायी विनिमय या आकस्मिक ऋण की पेशकश के जरिए पूरा किया जा सकता है। फिर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष वर्तमान में आकस्मिक ऋण की पेशकश करता है, आकस्मिक ऋण की पेशकश करता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट के लिए विश्व बैंक है और आकस्मिक ऋण के लिए आईएमएफ है, लेकिन इसे लेने वाले देशों की संख्या सीमित है क्योंकि आईएमएफ से मदद मांगने पर एक नकारात्मक छवि बनती है। विश्व बैंक समूह द्वारा दी जाने वाली मदद से ऐसी किसी नकारात्मक छवि की संभावना नहीं होती क्योंकि आईएमएफ आर्थिक संकट के दौरान उधार देता है। आर्थिक संकट के दौरान उधार देता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, यानी कि आकस्मिक ऋण देता है। जबकि विश्व बैंक समूह विकास से जुड़े कार्यों की ज़रूरतों के लिए ऋण देता है। परिचालन के स्तर पर देखा जाए तो यह जोखिम बीमा और गारंटी इकाई बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी के माध्यम से नवाचार को शामिल करेगा। फिर से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष वर्तमान में आकस्मिक ऋण की पेशकश करता है, लेकिन इसे लेने वाले वालों वाले देशों की संख्या सीमित है क्योंकि आईएमएफ से मदद मांगने पर एक नकारात्मक छवि बनती है। विश्व बैंक समूह द्वारा दी जाने वाली मदद से ऐसी किसी नकारात्मक छवि की संभावना नहीं होती क्योंकि आईएमएफ आर्थिक संकट के दौरान उधार देता है। ठीक है, आर्थिक संकट के दौरान उधार देता है, जबकि विश्व बैंक समूह विकास से जुड़े कार्यों की ज़रूरतों के लिए ऋण देता है। परिचालन के स्तर पर देखा जाए तो यह जोखिम बीमा और गारंटी इकाई बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी के माध्यम से नवाचार को शामिल करेगा।
इसके अलावा इसे जलवायु परिवर्तन जैसी प्राथमिकताओं के लिए मध्यम स्तर की आमदनी वाले देशों को उपलब्ध कराए जाने वाले वित्त में वृद्धि करनी चाहिए। फिर से इसके अलावा किसे, world bank को जलवायु परिवर्तन जैसी प्राथमिकताओं के लिए मध्यम स्तर की आमदनी वाले देशों को उपलब्ध कराए जाने वाले वित्त में वृद्धि करनी चाहिए। तो जलवायु परिवर्तन, क्योंकि जो मध्यम आय वाले देश हैं, निम्न आय वाले देश हैं, वहाँ पर कई सारे संकट होते हैं, जैसे कि अर्थव्यवस्था छोटी होती है, वो भी अस्थिर होती है। दूसरा, वहाँ पे वित्तीय जोखिम ज़्यादा होता है, वैश्विक व्यापार में जो शर्तें होती हैं या मुद्रा का जो उतार चढ़ाव है उसमें बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है। इन सब के चलते वहाँ पे प्राकृतिक आपदाएँ भी ज़्यादा आती हैं विकासशील देशों में या कम आय या मध्यम आय वाले देशों में, उसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ता है। इन सबको देखते हुए जलवायु परिवर्तन जैसी प्राथमिकताओं के लिए मध्यम स्तर की आमदनी वाले देशों को उपलब्ध कराए जाने वाले वित्त में वृद्धि करनी चाहिए। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता में गठित स्वतंत्र विशेषज्ञ समूह ने इसको लेकर महत्वपूर्ण सिफारिशें की हैं। नॉलेज बैंक के रूप में विश्व बैंक समूह के प्रदर्शन में सुधार के लिए समान रूप से बड़ी गुंजाइश मौजूद है, क्योंकि विश्व बैंक के प्रमुख जो भूमिका है तीन है, एक वित्त प्रदाता, दूसरा सूचनाओं का संग्रहण करना और तीसरा विश्वसनीय सलाहकार के रूप में कार्य करता है। तो नॉलेज बैंक के रूप में विश्व बैंक समूह के प्रदर्शन में सुधार के लिए समान रूप से बड़ी गुंजाइश मौजूद है। इस नॉलेज बैंक की परिकल्पना विश्व बैंक ऋण की गुणवत्ता बढ़ाने और विकासशील देशों के लिए सेवाओं की एक नई धारा विकसित करने के अवसर के रूप में की गई थी। फिर से नॉलेज बैंक के रूप में विश्व बैंक समूह के प्रदर्शन में सुधार के लिए समान रूप से बड़ी गुंजाइश मौजूद है। इस नॉलेज बैंक की परिकल्पना विश्व बैंक ऋण की गुणवत्ता बढ़ाने और विकासशील देशों के लिए सेवाओं की एक नई धारा विकसित करने के अवसर के रूप में भी की गई थी। इसके परिचालन बजट का एक महत्वपूर्ण हिस्सा ज्ञान के उत्पादन और प्रसार के लिए आवंटित किया जाता है, लेकिन इसके बावजूद इसकी प्रासंगिकता या प्रभाव सीमित रहा है। इसके लिए एक अलग स्वतंत्र समूह शुरू करने की आवश्यकता है जो आंतरिक संगठन और प्रोत्साहन, बाहरी जुड़ाव, सहयोग और इसके ज्ञान के कार्य के प्रभाव मूल्यांकन को देखे।
world bank ग्रुप की जानकारी डब्ल्यू बी जी की जानकारी से जुड़ा काम अक्सर विभिन्न देशों के सूचकांक से जुड़ी सूचना से संबंधित होता है, यानी कई प्रकार सूचनाएँ, सूचकांक निकालते हैं। उदाहरण के तौर पर इनमें से कुछ सूचकांक जैसे कि कारोबार सुगमता सूचकांक कई बार अपने पक्षपातपूर्ण रवैये और अविश्वसनीयता के चलते आलोचना के घेरे में आए हैं। विश्व बैंक समूह को इससे जुड़े तर्क, इसकी प्रणाली और प्रासंगिकता पर कड़ी निगाह रखने की आवश्यकता है और उनमें ही बदलाव लाने की आवश्यकता है जो सबसे ज़्यादा प्रासंगिक हों। इसे अपने शोध परक तथा प्रमुख रिपोर्टों को देश की प्रासंगिकता के अनुरूप बनाने और इसके पहुँच के दायरे का भी आकलन करना चाहिए। भारत में इसके काम का अंदाज़ा एक उदाहरण से मिलता है। भारत में विकास से जुड़ी कई चुनौतियाँ हैं जिनमें महिला श्रम बल की निरंतर कम होती भागीदारी, विनिर्माण क्षेत्र में सुस्ती और अपने कार्यबल को न केवल भारतीय बल्कि वैश्विक बाजारों की सेवा के लिए भविष्य के लिए तैयार करने जैसी अनिवार्यता शामिल है। विश्व बैंक समूह इन महत्वपूर्ण मुद्दों से जुड़ी चर्चा के परिदृश्य से ही गायब है। वहीं दूसरी ओर यह हर साल भारत में वृद्धि से जुड़े छह पूर्वानुमान प्रकाशित करता है, जिनमें से प्रत्येक एक बड़े पूर्वानुमान में त्रुटि होती है और अन्य की तुलना में भी कोई सटीकता नहीं होती है। आईएमएफ भी पहले से ही इसी तरह के पूर्वानुमान प्रकाशित करता है, इसलिए विश्व बैंक के संसाधनों को किसी और दिशा में लगाया जा सकता है। एक विश्वसनीय सलाहकार के रूप में इसकी भूमिका में इसी तरह की कमियाँ हैं, जिसके मुताबिक इससे यह उम्मीद की जाती है कि यह विकासशील देशों के सामने आने वाले जटिल नीति विकल्पों को लेकर विभिन्न देशों के प्रासंगिक अनुभवों को साझा करें। वर्तमान विकेंद्रीकृत मॉडल में देश के कर्मचारी खुद वैश्विक चलन से अच्छी तरह से वाकिफ नहीं हैं। देश के कार्यालयों में थोड़े बहुत विचार विमर्श से देश विशिष्ट से जुड़ी जानकारी नहीं बढ़ती है। ऐसे में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के व्यापक ज्ञान से लैस होना दूर की बात है। विश्व बैंक समूह को नीतिगत मुद्दों पर विभिन्न देशों को सलाह देने के लिए और दूसरी तरफ स्थानीय भागीदारों के साथ साथ जोड़ने के लिए अधिक अंतर्राष्ट्रीय विशेषज्ञों को केंद्र में लाने की आवश्यकता है। स्थानीय संस्थान विश्व बैंक समूह द्वारा किए गए खर्च के एक हिस्से पर काम करते हैं और इसकी प्रासंगिकता और वैधता को बरकरार रखते हुए इसके संसाधनों का उपयोग बुद्धिमानी से करना ही फायदेमंद होगा। विश्व बैंक समूह एक अनूठा संस्थान है और इसके पास देने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन यह एकाधिकार वाले भाव के साथ काम करने के लिए उपयुक्त नहीं है। इसे अपनी जांच, आत्मनिरीक्षण पर जोर देना चाहिए। ये सभी सुधार तभी संभव है जब विश्व बैंक पूरी तरह से निजी तौर पर काम करने लगे, जैसा कि इसके ग्राहक देशों ने किया है। विकासशील दुनिया के देशों ने महामारी को पीछे छोड़ते हुए काम फिर से शुरू कर दिया है। वहीं विश्व बैंक समूह पिछले साढ़े तीन वर्षों से ज़्यादातर वर्चुअल तरीके से काम करता रहा है। वाशिंगटन डीसी में इसके मुख्यालय के साथ साथ नई दिल्ली सहित इसके देश के कार्यालयों में भी यही स्थिति रही है। स्वतंत्र विशेषज्ञ समूह के रिपोर्ट के प्रस्ताव के अनुसार जी ट्वेंटी की भारत की अध्यक्षता में एमडीबी, मल्टी डेवलपमेंट बैंक और विश्व बैंक समूह से जुड़े सुधार ऐतिहासिक परिणाम साबित हो सकते हैं। तो ये रहा आर्टिकल। अब हम अध्ययन करते हैं आ, सबसे पहले आईएमएफ के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की कल्पना पहली बार 1944 में की गई थी। यहाँ कर दें, पहली बार 1944 में की गई थी। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की कल्पना पहली बार 1944 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा आयोजित ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में की गई थी। तो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन का एक पार्ट, एक संगठन है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। एक साल ये भी प्रश्न पूछा गया कि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में कौन-कौन से ग्रुप आते हैं। तो एक तो ग्रुप यही आ गया अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की कल्पना पहली बार 1944 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा आयोजित ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में की गई थी। इस सम्मेलन का आयोजन संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यू हैम्पशायर नामक शहर के ब्रेटन वुड्स नामक स्थान पर किया गया था। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के साथ ही अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक आईबीआरडी। तो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में एक तो आईएमएफ और दूसरा आईबीआरडी, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक, इंटरनेशनल पुनर्निर्माण रीडेवलपमेंट कह लें एवं विकास बैंक। तो इंटरनेशनल रीडेवलपमेंट या रिकंस्ट्रक्शन एवं डेवलपमेंट बैंक आईबीआरडी।
के गठन की भी कल्पना की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक विश्व बैंक समूह की महत्वपूर्ण संस्था है। ये जो आईबीआरडी है, ये विश्व बैंक समूह, world bank ग्रुप की महत्वपूर्ण संस्था है आईबीआरडी, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष तथा अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक यानी विश्व बैंक को प्रायः संयुक्त रूप से ब्रेटन वुड्स के जुड़वा ब्रेटन वुड्स ट्विंस के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो जो ब्रेटन वुड्स ट्विंस हैं उसमें दो आती हैं, एक आईएमएफ और एक world bank ग्रुप। ये दो होती कहलाती हैं ब्रेटन वुड्स ट्विंस, यानी ब्रेटन वुड की जुड़वा बहनें। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के निर्णयानुसार अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की औपचारिक स्थापना 27 दिसंबर 1945 को संयुक्त राज्य अमेरिका के वॉशिंगटन शहर में हुई थी, लेकिन इसने वास्तविक रूप से 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से कार्य करना प्रारंभ किया। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के वर्तमान में 190 सदस्य हैं। तो आईएमएफ के, आईएमएफ की स्थापना हुआ था 27 दिसंबर 1945, लेकिन वास्तविक रूप से 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस से कार्य करना प्रारंभ किया था और इसमें जो सदस्य हैं वो 190 सदस्य देश हैं। अंडोरा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का सदस्य बनने वाला सबसे नया एक सौ नब्बेवां देश है। तो अंडोरा इसका सबसे लेटेस्ट मेंबर है, अंडोरा। अंतर क्रिस्ट क्रिस्टलीना जॉर्जीवा वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रबंध निदेशक हैं। इसके प्रथम प्रबंध निदेशक कैमिल गट थे। क्रिस्टलीना जॉर्जीवा ने आईएमएफ में क्रिस्टिन लगार्ड की जगह ली है। अब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की जिम्मेदारियाँ क्या हैं, कुछ बिंदु देखें कि आईएमएफ की जिम्मेदारियाँ क्या क्या हैं। जैसे world bank ग्रुप की तीन मुख्य जिम्मेदारी पढ़े आर्टिकल में, एक वित्त प्रदाता, एक कह विश्वसनीय सलाहकार के रूप में कार्य करता है और एक है सूचनाओं का संग्रहकर्ता, कुछ सूच सूचकांक निकालता है जैसे कि कारोबारी सुगमता सूचकांक इत्यादि।
ऐसे आईएमएफ की क्या भूमिकाएँ हैं? अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना। अच्छा, इस आर्टिकल के बेस पर देखें तो इसके कार्य हमने देखे थे। इस आर्टिकल में बताया गया था कि इसका आईएमएफ का जो प्रमुख कार्य है वो आकस्मिक सहायता देता है, आकस्मिक सहायता प्रदान करता है। इसलिए अगर कोई आईएमएफ से सहयोग लेता है तो उसको अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि आईएमएफ सहयोग देता है जब किसी देश की जो आर्थिक स्थिति है वो अच्छी नहीं रह जाती है। आर्थिक संकट की स्थिति में, यानी कि बैलेंस ऑफ पेमेंट जो शीट होती है, भुगतान संतुलन का जो रसीद है, जो अकाउंट है, वो असंतुलित असंतुलित हो जाता है तो आईएमएफ सहयोग करती हैं। लेकिन कुछ और चीज़ें देखें, जैसे अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना, इंटरनेशनल मॉनेटरी जो एड है उसको प्रदान करना, सभी सदस्य देशों के आर्थिक विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के संतुलित विकास को सुविधाजनक बनाना, सदस्य देशों के मुद्रा विनिमय दर की स्थिरता को बढ़ावा देना, ये मुख्य कार्य है। जो मुद्रा विनिमय दर है, मुद्रा विनिमय दर, सदस्य देशों की मुद्रा विनिमय दर की स्थिरता को बढ़ावा देना, सदस्य देशों को भुगतान संतुलन की समस्या के समय आर्थिक सहायता प्रदान करना, बहुपक्षीय भुगतान मल्टीलैटरल पेमेंट्स की व्यवस्था स्थापित करके विनिमय प्रतिबंधों को समाप्त करना अथवा कम करना, धन शोधन तथा आतंकवाद के वित्तीयन को रोकने हेतु सदस्य देशों तथा अन्य अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं को सहयोग प्रदान करना। तो मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिज्म को रोकने के लिए भी कार्य करता है ये। विश्व में गरीबी को कम करने के लिए प्रयास करना, तो पॉवर्टी को कम करना। तो तीन चार काम जो आसान आसान से हैं। एक तो जो पेमेंट बैलेंस ऑफ पेमेंट है, पेमेंट ऑफ बैलेंस क्या कहते हैं उसको, भुगतान संतुलन, उसके लिए कार्य करना, आर्थिक संकट की स्थिति में सहयोग देना, गरीबी को दूर करना, मनी लॉन्ड्रिंग आतंकवाद को रोकने के लिए अन्य संस्थानों का सहयोग करना।
और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के संतुलित विकास को बढ़ावा देना, ये सब इसके कार्य हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की प्रशासनिक संरचना पर गौर करें तो गवर्नर मंडल, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की सर्वोच्च निर्णायक संस्था है। तो board of governor board of governors ये इसकी सर्वोच्च संस्था है, सर्वोच्च निर्णायक संस्था है, जिस, जिसमें इसके सभी 190 सदस्यों का प्रतिनिधित्व होता है। तो गवर्नर मंडल, गवर्नर मंडल यानी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की सर्वोच्च निर्णायक संस्था है, जिसमें इसके सभी 190 सदस्यों का प्रतिनिधित्व होता है। कोष के गवर्नर मंडल में प्रत्येक सदस्य देश द्वारा गवर्नर नियुक्त किया जाता है। ठीक है, जो उस सदस्य देश का वित्त मंत्री अथवा उसके केंद्रीय बैंक का गवर्नर होता है। तो बोर्ड ऑफ गवर्नर में 190 सदस्य पूरे पूरे मेंबर होते हैं और हर देश का या तो जो केंद्रीय बैंक है, जैसे भारत में आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, तो उसके जो गवर्नर हैं या जो वित्त मंत्री हैं, फाइनेंस मिनिस्टर हैं, तो इन दोनों में से कोई एक हो सकते हैं, या तो आरबीआई के गवर्नर हों या फिर फाइनेंस मिनिस्टर हों, तो वो इनके मेंबर बनाए जाते हैं ना। कोष के गवर्नर मंडल में प्रत्येक सदस्य देश द्वारा गवर्नर नियुक्त किया जाता है, जो उस सदस्य देश का वित्त मंत्री अथवा उसके केंद्रीय बैंक का गवर्नर होता है। इसके साथ ही प्रत्येक देश द्वारा कोष के गवर्नर मंडल में एक वैकल्पिक गवर्नर भी नियुक्त किया जाता है, जो गवर्नर की अनुपस्थिति में गवर्नर मंडल की बैठकों में अपने देश का प्रतिनिधित्व करता है। तो इन दोनों में से कोई एक हो गए और एक वैकल्पिक गवर्नर, है ना, ऑप्शनल जो गवर्नर हो सकते हैं उनको भी नियुक्त किया जाता है, ताकि अगर ये गवर्नर अनुपस्थित हैं तो उनके स्थान पर ये वैकल्पिक गवर्नर जा कर के बात कर सकें, देश का प्रतिनिधित्व कर सकें। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक समूह के गवर्नर मंडल अपने संबंधित संस्थानों के काम पर चर्चा करने हेतु सामान्यतः वर्ष में एक बार मिलते हैं। तो वर्ष में एक बार मिलते हैं दोनों के, चाहे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी ब्रेटन वुड्स के दोनों, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक समूह के गवर्नर मंडल अपने संबंधित संस्थानों के काम पर चर्चा करने हेतु सामान्यतः वर्ष में एक बार मिलते हैं।
वहीं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के गवर्नर मंडल को सलाह प्रदान करने हेतु गठित 24 सदस्यीय अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक एवं वित्तीय समिति 24 सदस्यीय अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक एवं वित्तीय समिति IMFC international monetary and financial committee की बैठकों का आयोजन वर्ष में दो बार किया जाता है। पहली बैठक बसंत बैठक स्प्रिंग मीटिंग के नाम से जानी जाती है, जो प्रायः अप्रैल महीने में आयोजित की जाती है, जबकि दूसरी बैठक वार्षिक बैठक एनुअल मीटिंग के नाम से जानी जाती है, जो प्राय प्रायः प्रतिवर्ष सितंबर अक्टूबर माह में आयोजित की जाती है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के गवर्नर मंडल ने अपनी अधिकांश शक्तियों को कार्यकारी मंडल एग्जीक्यूटिव बोर्ड के पक्ष में प्रत्यायोजित डेलीगेट कर दिया है, लेकिन सदस्य देशों का कोटा बढ़ाने, विशेष आहरण अधिकार आवंटन यानी एसडीआर, नए सदस्यों का प्रवेश, सदस्यों की अनिवार्य वापसी तथा समझौते के अनुच्छेदों आर्टिकल्स ऑफ एग्रीमेंट एवं उपविधि बायलॉज में संशोधन करने के अधिकार अभी भी गवर्नर मंडल के पास हैं। ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का कार्यकारी मंडल इसके दिन प्रतिदिन के कार्यकलापों की देखभाल करता है। कार्यकारी मंडल में कुल 24 कार्यकारी निदेशक होते हैं, जिनका चयन गवर्नर मंडल द्वारा किया जाता है। कार्यकारी मंडल में सभी 190 देशों का प्रतिनिधित्व होता है। इसके लिए सदस्य देशों को 24 समूहों में विभाजित किया जाता है तथा प्रत्येक समूह से कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया जाता है, जो उस समूह का प्रतिनिधित्व करता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के गवर्नर मंडल को दो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के गवर्नर मंडल को दो मंत्रिमंडलीय समितियों की सलाह प्राप्त होती है। पहला अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक एवं वित्तीय समिति, दूसरा विकास समिति डेवलपमेंट कमेटी। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की विकास समिति का गठन 1974 में किया गया। इसमें कुल 25 सदस्य होते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एवं विश्व बैंक के गवर्नर मंडल के सदस्य होते हैं। इस प्रकार यह संयुक्त समिति है जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एवं विश्व बैंक के गवर्नर मंडल को जटिल विकासात्मक मुद्दों तथा विकासशील देशों में आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए आवश्यक वित्तीय संसाधन के लिए सलाह देती है। तो विकास बैंक एक है। तो एक अंतर्राष्ट्रीय मॉनेटरी एंड फाइनेंशियल कमेटी होती है और एक डेवलपमेंट कमेटी होती है। ये दोनों उनको सलाह देते हैं, जो गवर्नर, बोर्ड ऑफ गवर्नर हैं, उनको सलाह देते हैं। इसमें 190 सदस्य देशों के जो केंद्रीय मतलब वित्त मंत्री हैं या फिर केंद्रीय बैंक के जो गवर्नर हैं वो इसके सदस्य होते हैं। और 190 सदस्य देश कैसे मिलकर कार्य करेंगे, इकट्ठा बैठेंगे, मीटिंग होगा, तो ये अपने एक 24 सदस्यीय कार्यकारी मंडल बना रखे हैं, कार्यकारी समूह बनाए हैं, जिसमें अपनी सारी शक्तियों को डेलीगेट कर देते हैं। लेकिन कुछ कार्य ऐसे हैं जैसे आईएमएफ में नए सदस्यों को जोड़ना, किसी को बाहर करना, ये सब जो प्रमुख कार्य हैं तो पूरा आ, जो गवर्नर मंडल है वही करता है। इसके दो संगठन हैं जिनको सलाह देते हैं, एक अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक एवं वित्तीय समिति और दूसरा विकास समिति। विकास समिति जो है वो आईएमएफ और world bank दोनों को सलाह देने का कार्य करती है। अब देखें कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की सदस्यता कैसे प्राप्त किया जा सकता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की सदस्यता कोई भी संप्रभु राष्ट्र प्राप्त कर सकता है। इसके लिए उस राष्ट्र को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्यकारी मंडल के समक्ष आवेदन करना होता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्यकारी मंडल के समक्ष आवेदन करना होता है। कार्यकारी मंडल गहन जांच के बाद उस राष्ट्र को कोष का सदस्य बनाए जाने तथा उसके कोटे एवं मताधिकार के निर्धारण के संबंध में कोटे एवं मताधिकार के निर्धारण के संबंध में गवर्नर मंडल को प्रस्ताव देता है। गवर्नर मंडल उस राष्ट्र की सदस्यता के संदर्भ में अंतिम निर्णय लेता है। आवेदक राष्ट्र को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की सदस्यता प्राप्त होने पर कोटा निर्दिष्ट किया जाता है। सदस्य देश का कोटा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के साथ उसके वित्तीय एवं संगठनात्मक संबंधों को निर्धारित करता है, जिसमें अंशदान, मतदान शक्ति तथा वित्त तक पहुंच शामिल है।
अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के सदस्य देश का अंशदान यानी सब्सक्रिप्शन वह अधिकतम वित्तीय संसाधन है जिसे प्रदान करने के लिए सदस्य देश बाध्य होता है। सदस्य देश को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में शामिल होने पर अपने अंशदान का पूरा भुगतान करना पड़ता है, तो अंशदान देगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में सदस्य देश का कोटा कोष के निर्णयों में सदस्य देश की मतदान शक्ति के निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यानी जितना परसेंट उसका अंशदान होगा उतना परसेंट वोटिंग राइट उसको मिल जाएगा। किसी सदस्य को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से प्राप्त होने वाले आर्थिक संसाधनों का निर्धारण सदस्य देश के कोटा के माध्यम से किया जाए। किसी सदस्य देश को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से प्राप्त होने वाले आर्थिक संसाधनों का निर्धारण सदस्य देश के कोटा के माध्यम से किया जाता है। अब एक शब्द आता है विशेष आहरण अधिकार, स्पेशल ड्राइंग राइट्स, जिसको एसडीआर कहते हैं। S D R, special drawing rights या राइट, विशेष आहरण अधिकार, S D R, special drawing right. विशेष आहरण अधिकार एक अंतर्राष्ट्रीय आरक्षित मुद्रा परिसंपत्ति है। विशेष आहरण अधिकार एक अंतर्राष्ट्रीय आरक्षित मुद्रा परिसंपत्ति है जिसे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में सदस्य देशों के विदेशी मुद्रा भंडार को पूरकता प्रदान करने के उद्देश्य से सृजित किया गया था। विशेष आहरण अधिकार का मूल्य पाँच प्रमुख मुद्राओं की एक टोकरी पर आधारित है, जिनमें अमेरिकी डॉलर, यूरोपियन यूरो, चीनी रेनमिनबी या युआन कह लें, जापानी येन तथा ब्रिटिश पाउंड शामिल हैं। तो विशेष आहरण अधिकार का मूल्य पाँच प्रमुख मुद्राओं की एक टोकरी पर आधारित है, जिनमें dollar, Chinese renminbi, European euro, जापानी येन तथा ब्रिटिश पाउंड शामिल हैं। तो एसडीआर में पाँच मुद्रा अगर देखें तो अमेरिकी dollar, European euro, British pound, Chinese renminbi, जापानी येन। इन पाँचों मुद्राओं को एक बास्केट में डाल करके पका दें तो उसका जो संयुक्त मूल्य निकल करके एक नई मुद्रा बनता है, उसको कहा जाता है S T R, special drawing right, विशेष आहरण अधिकार। प्रारंभ में विशेष आहरण अधिकार के मूल्य का निर्धारण अमेरिकी डॉलर के आधार पर किया गया। उन्नीस सौ उनहत्तर में एक विशेष आहरण अधिकार का मूल्य एक डॉलर निर्धारित किया गया, जो उस समय 0.888 ग्राम सोने के मूल्य के बराबर था। वर्ष 1973 में उक्त व्यवस्था, जिसे ब्रेटन वुड्स व्यवस्था कहा जाता था, धराशायी हो गई, जिसके पश्चात विशेष आहरण अधिकार के मूल्य को विश्व की प्रमुख मुद्राओं की टोकरी के आधार पर पुनर्परिभाषित किया गया। विशेष आहरण अधिकार की टोकरी की समीक्षा कोष के कार्यकारी मंडल द्वारा प्रत्येक पाँच वर्षों में की जाती है। ऐसी आखिरी समीक्षा वर्ष 2015 में संपन्न की जा चुकी है, जिसमें चीन की मुद्रा रेनमिनबी को विशेष आहरण अधिकार की टोकरी में शामिल करने का निर्णय लिया गया। अब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा सदस्य देशों को प्रदान किए जाने वाले ऋण, loans provided to member countries by the IMF, तो जो ऋण प्रदान किया जाता है उसके बारे में चीज़ें किसके द्वारा? आईएमएफ के द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा सदस्य देशों को भुगतान संतुलन की समस्या है ना, मेन यही है, भुगतान संतुलन की समस्या से निपटने के लिए आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। यह सहायता प्रायः ऋण के रूप में होती है। कोष द्वारा सदस्यों को उनकी आर्थिक स्थिति के आधार पर दो प्रकार के ऋण प्रदान किए जाते हैं, गैर गैर रियायती ऋण, नॉन कंसेशनल लेंडिंग, दूसरा रियायती ऋण, कंसेशनल, कंसेशनल नहीं, कंसेशनल, कंसेशन, तो नॉन कंसेशनल बिल मतलब नॉन कंसेशनल लेंडिंग और कंसेशनल लेंडिंग। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा विकसित और विकासशील अर्थव्यवस्था वाले सदस्यों को तात्कालिक भुगतान संतुलन की समस्या के समाधान और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से गैर रियायती ऋण प्रदान किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा विकसित और विकासशील अर्थव्यवस्था वाले सदस्यों को तात्कालिक भुगतान संतुलन की समस्या के समाधान और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से गैर रियायती ऋण प्रदान किया जाता है।
गैर रियायती ऋण अल्प अवधि, गैर रियायती ऋण अल्पावधि एवं मध्यम अवधि के होते हैं। ऋण प्राप्तकर्ता देश को ऋण के बदले ब्याज का भुगतान करना होता है। ये दिया जाता है विकसित और विकासशील अर्थव्यवस्था को। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा अल्प विकसित अर्थव्यवस्था वाले तथा आर्थिक रूप से कमज़ोर सदस्य देशों को उनके भुगतान संतुलन की समस्या के समाधान तथा आर्थिक विकास को प्रोत्साहन प्रदान करने के उद्देश्य से रियायती ऋण प्रदान किया जाता है। रियायती ऋण प्राप्तकर्ता सदस्य देशों को केवल प्राप्त ऋण की राशि ही अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष को वापस करनी होती है तथा उन्हें प्राप्त ऋण के बदले ब्याज के भुगतान से छूट प्रदान की जाती है। तो ये रहा ऋण की बात, सिंपल सा है। पहली बात तो ऋण को दो प्रकार से, दो प्रकार के ऋण बना लिए, एक नॉन कंसेशनल लैंडिंग, एक कंसेशनल लैंडिंग, यानी कि गैर रियायती ऋण और रियायती ऋण। गैर रियायती ऋण दिया जाता है जो विकसित और विकासशील देश हैं, और ये अल्पावधि के लिए दिया जाता है और इस पर ऋण मतलब ऋण के बदले ब्याज लिया जाता है। कंसेशनल लैंडिंग होता है जो अल्प विकसित हैं और आर्थिक रूप से कमज़ोर देश हैं उनको, और ये इसके बदले ब्याज नहीं लेता है और ये दीर्घावधि के लिए हो सकता है। अब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की शर्तावली आईएमएफ कंडीशनैलिटी क्या है? तो आईएमएफ शर्तावली है ना, शर्तावली। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा सदस्य देशों को ऋण प्रदान करते समय कुछ शर्तें आरोपित की जाती हैं जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की शर्तावली के रूप में जाना जाता है। ऋण प्राप्तकर्ता देशों द्वारा प्रायः इन शर्तावलियों का विरोध किया जाता है और कहा जाता है कि ये शर्तावलियाँ ऋण प्राप्तकर्ता देश के सामाजिक एवं मानव विकास की प्रक्रिया को बाधित करती हैं। दूसरी ओर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा शर्तावलियों के पक्ष में यह तर्क प्रस्तुत किया जाता है कि ये शर्तें ऋण प्राप्तकर्ता देशों के आर्थिक स्वास्थ्य में सुधार हेतु आवश्यक है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की कुछ शर्तावलियाँ निम्नलिखित हैं जिनका ऋण प्राप्तकर्ता देशों द्वारा पालन करना अनिवार्य होता है। राजकोषीय घाटे में कमी की जाए। राजकोषीय घाटे में, राजकोषीय घाटा क्या होता है? जैसे राजकोषीय जो प्राप्तियां हैं और राजकोषीय जो व्यय है, अगर राजकोषीय व्यय ज़्यादा है और राजकोषीय प्राप्तियाँ कम हैं तो इसमें घाटा होगा। तो कहता है कि राजकोषीय घाटे को कम करें, यानी कि व्यय को कम करें और प्राप्तियों को बढ़ाने पर ध्यान दें। तो पहली शर्तावली है कि राजकोषीय घाटे में कमी की जाए, निजीकरण को बढ़ावा दिया जाए, सदस्य देश की मुद्रा को विदेशी लेन देन के लिए नियंत्रण मुक्त किया जाए, सरकारी कर्मचारियों की संख्या में कमी की जाए। भाई राजकोषीय व्यय कम करना है अगर, तो सरकारी कर्मचारियों की संख्या में कमी करना अनिवार्य हो जाएगा। सब्सिडी में कटौती की जाए, ज़्यादा सहायकी ना दें। वही सब्सिडी देना, बहुत सारे वेतन देना, ये राजकोषीय व्यय में आता है, तो उसको कम करना। लचीले श्रम क्षेत्र सुधारों को लागू किया जाए, यानी अगर श्रम कानून बहुत टाइट है, जैसे कि इन्वेस्टमेंट नहीं आ पाता है, तो उसको ढीला किया जाए ताकि इन्वेस्टमेंट देश में कुछ ना कुछ मिले और देश की आर्थिक तरक्की हो। ऋण प्राप्तकर्ता देशों द्वारा उपर्युक्त शर्तावलियों की इसलिए भी आलोचना की जाती है क्योंकि सभी शर्तें ऋण प्राप्तकर्ता देशों के लिए समान होती हैं, चाहे उनकी समस्याओं का कारण अलग-अलग क्यों ना हो। भारत एवं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इंडिया एंड आईएमएफ। भारत अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के संस्थापक सदस्यों में से एक है। यह 27 दिसंबर 1945 को आईएमएफ में शामिल हुआ। उसी दिन भारत एवं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के मध्य सदैव मित्रवत संबंध रहे हैं। पूर्व में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा भारत को भुगतान संतुलन की समस्या के समाधान हेतु ऋण उपलब्ध कराया गया, जबकि वर्तमान में भारत इसके वित्त पोषक राष्ट्रों में शामिल है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की चौदहवीं सामान्य समीक्षा लागू किए जाने के पश्चात इसमें भारत का कोटा 2.76 प्रतिशत यानी कि पौने तीन प्रतिशत तथा वोटिंग शेयर 2.63 प्रतिशत हो गया है। इस प्रकार भारत अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का आठवां सर्वाधिक कोटा धारक, भारत अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का आठवां सर्वाधिक कोटा धारक एवं वोटिंग शेयर वाला राष्ट्र बन गया है। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानबे के दौरान अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा भारत को ऋण प्रदान करते समय शर्तावलियाँ आरोपित की गईं। फलस्वरूप भारत द्वारा नई आर्थिक नीतियाँ लागू की गईं, जिनके अंतर्गत उदारीकरण, निजीकरण एवं वैश्वीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ की गई। भारत अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में अपनी भूमिका में वृद्धि के लिए सदैव प्रयासरत रहा है। इसी क्रम में भारत द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कोटा एवं प्रशासनिक सुधार हेतु लगातार मांग की जा रही है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में सुधार, रिफॉर्मिंग द आईएमएफ. अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की सदस्य देशों द्वारा प्रायः निम्नलिखित आधारों पर आलोचना की जाती है। संयुक्त राज्य अमेरिका सुधार इसके। संयुक्त राज्य अमेरिका एवं उसके सहयोगी पश्चिमी यूरोपीय देशों का अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में प्रभुत्व। संयुक्त राज्य अमेरिका का अप्रत्यक्ष वीटो। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रबंध निदेशक की नियुक्ति पश्चिमी यूरोपीय देशों से किया जाना। भारत एवं अन्य विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को उनके वैश्विक अर्थव्यवस्था में योगदान की तुलना में कम कोटा प्रदान किया जाना। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा 2008-9 की वैश्विक आर्थिक मंदी का पूर्वानुमान करने में असफल होना। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की शर्तावलियों की अत्यधिक संख्या। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की उपर्युक्त आलोचनाओं से निपटने के लिए इसमें सुधार की आवश्यकता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में आवश्यक सुधारों को दो वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है: कोटा सुधार, प्रशासनिक सुधार। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की रिपोर्ट्स। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा मुख्य तौर पर तीन रिपोर्ट्स प्रस्तुत की जाती हैं। विश्व आर्थिक परिदृश्य report, world economic outlook report और वैश्विक वित्तीय स्थिरता report, global financial stability report और राजकोषीय अनुश्रवण, फिस्कल मॉनिटर। एसडीआर धारिता के सापेक्ष आईएमएफ में शीर्ष दस देश हैं। अमेरिका सबसे ज़्यादा इसका वोटिंग शेयर है सोलह परसेंट, जापान छः परसेंट, चीन छः percent, Germany, France, Britain, Italy, Bharat, रूस, ब्राज़ील से। अब अगला जो संगठन है वो है विश्व बैंक समूह, world bank ग्रुप। इसको हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।